छोटे, हमको सिर्फ पंद्रह सेकंड लगेंगे।
कि हमको बता दीजिए कहाँ पे आना, हम आ जाते हैं, करिए।
सिर्फ पंद्रह सेकंड लगेंगे हम लोगों को जिस दिन हम मंच पे आ गए।
मोदी जी को मैं बोल रहा हूं कि पंद्रह सेकंड दे दीजिए आप।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. ये भाजपा की सांसद navneetrana और asaduddinowaisi के बीच की जुबानी जंग है। तो क्या वाकई ये जंग है या फिर सरासर फिक्सिंग? और फिक्सिंग क्यों की गई, किस नेता को दबाने के लिए की गई, चलिए इसको समझते हैं।
उन्होंने डिसीजन ले लिया है कि अगले चार पांच दिन में आपके ध्यान को भटकाना है।
अब जरा navneetrana और ओवैसी के बयान की क्रोनोलॉजी को समझिए, क्योंकि देखते ही देखते मीडिया इसको ले उड़ा। ऐसे दिखाया गया जैसे navneetrana ने ओवैसी भाइयों को धमकाया और बैरिस्टर साहब ने इसका बड़ा मासूम सा जवाब दिया।
पंद्रह सेकंड पुलिस को हटाया, पंद्रह सेकंड अगर पुलिस को हटाया तो छोटे को बड़े को ये पता नहीं लगा कहां से आया और कहां को गया।
ये हम तो कह रहे हैं ना कि करिए, अब कोई ओपन कॉल कर रहा है सब चीजों का तो ठीक है करिए आप, कौन रोक रहा है आपको?
आपको बता दें कि यह बिल्कुल जंग नहीं है, इसको कहते हैं मीडिया मैनेजमेंट। इस बात का एक और सबूत कि ओवैसी और बीजेपी फिक्स मैच खेलते हैं। अब आप कहेंगे कि हैदराबाद में फिक्स मैच का क्या मतलब, क्योंकि navneetrana तो बीजेपी की ही उम्मीदवार माधवी लता के समर्थन में चुनाव प्रचार करने पहुंची थी, वो ओवैसी के खिलाफ मैदान में है, तो क्या वो वाकई ओवैसी को संबोधित कर रही थी? नहीं, बीजेपी ने नोएडा के टीवी चैनलों के लिए उन्हें सिर्फ मोहरा बनाया। इसको जरा ठीक से समझिएगा। देखिए, 8 मई को शाम छह बजकर बावन मिनट पर rahulgandhi अंबानी-अडानी पर मोदी को जवाब देते हैं कि आप डर गए हैं क्या, और आपको कैसे पता कि अंबानी-अडानी टेम्पो से पैसे भेजते हैं, कोई पर्सनल एक्सपीरियंस है क्या आपका?
नमस्कार मोदी जी, थोड़ा सा घबरा गए क्या? और आपको ये भी मालूम कि ये टेम्पो में पैसा देते हैं, क्या ये आपका पर्सनल एक्सपीरियंस है क्या?
इसके बाद मीडिया को, खासकर नोएडा फिल्म सिटी के टीवी चैनलों को सांप सूंघ जाता है, क्योंकि दोपहर से ही अंबानी-अडानी को लेकर मोदी का झूठ छाया हुआ था। मजबूरी थी कि वो rahulgandhi का बयान चलाएं, वो इसे दबा नहीं सकते थे।
सीबीआईडी को इनके पास भेजिए ना, घबराइए मत मोदी जी।
बीजेपी और बीजेपी का पालतू मीडिया सन्न, ये क्या हुआ? मोदी जी तो काले धन पर फंस गए, अडानी अंबानी को काले धन से जोड़ दिया और फिर शुरू होता है मीडिया मैनेजमेंट का खेल। किसी भी तरह से rahulgandhi के बयान को दबाओ, मोदी के बयान को छिपाओ और अंबानी-अडानी को बचाओ।
आर्थिक सलाहकार परिषद की एक स्टडी में पाया गया है 1950 से 2015 के बीच हिंदुओं की आबादी 7.8% घट गई है, जबकि भारत की जनसंख्या में अल्पसंख्यक समूहों की हिस्सेदारी बढ़ गई है। इस तरह पाकिस्तान ऑफ़िस की तरफ़।
ये कहाँ से आया? ये सवाल कहाँ से आया आपके पास? हाँ? ऑफिस की तरफ से ना? ऑफिस को बोलो प्रियंका जी पूछ रही है किसने भेजा उन्हें।
अब खेल को समझिए। navneetrana 15 सेकंड वाला अपना भाषण दिन में ही दे चुकी होती है, लेकिन कोई उसे नोटिस भी नहीं लेता। rahulgandhi का बयान आने के केवल सैंतीस मिनट बाद navneetrana मराठी में एक ट्वीट करती हैं, केवल बयान के साथ, सात बजकर उनतीस मिनट पर। तब भी नोटिस में नहीं आता बयान। मीडिया और भाजपा दोनों पर दबाव बढ़ता जाता है और इसी दबाव में रात को नौ बजकर दो मिनट पर navneetrana हिंदी में पूरे बयान का वीडियो ट्वीट करती हैं और न केवल ट्वीट करती हैं बल्कि asaduddinowaisi और अकबरुद्दीन ओवैसी दोनों को टैग भी करती हैं।
सिर्फ पंद्रह सेकंड लगेंगे हम लोगों को जिस दिन हम मंच पे आ गए।
आमतौर पर नेता अपने वीडियो को ट्वीट तो करते हैं लेकिन किसी को टैग नहीं करते, विरोधी नेताओं को तो बिल्कुल नहीं। navneetrana ने खुद भी इसके पहले पूरे चुनाव में किसी को टैग नहीं किया। ओवैसी टैग करते ही टीवी पर हेडलाइन बन जाती है। यहीं से बीजेपी और ओवैसी के बीच फिक्सिंग का खेल खुल जाता है। सबको पता था कि अगले दिन rahulgandhi का अंबानी-अडानी वाला बयान छाया रहने वाला है, इसलिए ओवैसी को मैदान में उतारा जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल, मोदी जी को मैं बोल रहा हूं कि पंद्रह सेकंड दे दीजिए आप, बिल्कुल पंद्रह सेकंड दे दीजिए।
जानबूझकर पूरे मामले को बड़ा और मसालेदार बनाया जाता है ताकि टीवी से rahulgandhi का बयान पूरी तरह से गायब हो जाए।
मोदी जी के पास इख्तियार है, दे दीजिए पंद्रह सेकंड। पंद्रह सेकंड में बल्कि एक घंटा ले लीजिए ना।
देखिए, अंबानी-अडानी को काले धन से जोड़कर नरेंद्र मोदी बहुत बुरी तरह से घिर गए थे। उनके लिए जवाब देना मुश्किल हो गया था। ऊपर से rahulgandhi की खुली चुनौती।
घबराइए मत मोदी जी।
ऐसे में ओवैसी और राणा के बीच की जुबानी जंग को हवा दी गई। टेलीविजन चैनल पूरे भक्त भाव से काम में जुट गए। इससे भाजपा को तीन फायदे होने थे। पहला तो ये कि अंबानी-अडानी पर बयान को लेकर उड़ रहा मोदी का मजाक टीवी से गायब हो गया। दूसरा, rahulgandhi टीवी से बाहर आउट। और तीसरा, हिंदू-मुसलमान का नैरेटिव बनाने में मदद।
आप क्या करेंगे, अखलाक का हाल करेंगे, जैसा मुख्तार को किया वही करेंगे, या पीलू खान या फिर अपने रकबर, बिल्कुल आप दे दीजिए।
साफ समझ में आ रहा था कि सब कुछ एक तय स्क्रिप्ट के तहत हो रहा है, क्योंकि इससे पहले navneetrana ने पूरे चुनाव में कभी अपना वीडियो भी ट्वीट नहीं किया था। वो सिर्फ मोदी शाह के वीडियो रिट्वीट कर रही थी। वैसे भी अमरावती सीट पर 26 अप्रैल को चुनाव हो चुके थे और इसके बाद से ही वो गायब थी। ऐसे में अचानक वो हैदराबाद में अवतरित होती हैं और एक भाषण देकर उसे rahulgandhi का बयान आने के बाद टैग करते हुए ट्वीट करती हैं और इसके फौरन बाद ओवैसी की चुनौती।
पंद्रह सेकंड अगर पुलिस को हटाया तो छोटे को बड़े ये पता नहीं लगा कहां से आया और कहां को गया।
दिल्ली में प्रधानमंत्री आपका, आरएसएस आपकी, सब चीज आपका है, करिए। कौन रोक रहा है आपको? बोलते क्यों है? करिए ना, बल्कि हमको बता दीजिए कहां पे आना, हम आ जाते हैं, करिए।
सारा खेल सिर्फ इसलिए कि ओवैसी navneetrana की जुबानी जंग के बहाने नरेंद्र मोदी को अंबानी-अडानी पर फजीहत से बचाया जा सके और rahulgandhi को मीडिया से, खासकर टीवी से आउट किया जा सके।
करिए, कौन डर रहा है? कौन डर रहा है? हम तो तैयार हैं।
ऐसा लगा जैसे सचमुच में navneetrana को 15 सेकंड मिल जाए तो ओवैसी बंधुओं को खत्म कर देंगे, छोड़ेंगे नहीं। और ओवैसी सचमुच में किसी मैदान में आने को तैयार बैठे, ऐसा माहौल बनाया टीवी चैनलों ने।
और जो बात प्रधानमंत्री कह चुके हैं कि मुसलमान घुसपैठी है, ये जिहादी है, तो यही भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं।
राजनीति को समझने वाला बच्चा भी समझ जाएगा कि बीजेपी मोदी को मजाक बनने से बचाने के लिए ओवैसी का इस्तेमाल कर रही है और ओवैसी इस्तेमाल हो रहे हैं। लेकिन यह भेद खुल गया और rahulgandhi ने इस गठजोड़ के बेनकाब होने के बाद फिर से गेंद को हवा में उछाल दिया।
नरेंद्र मोदी के हाथ से चुनाव निकल रहा है, वो स्लिप कर रहे हैं और हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे। उन्होंने डिसीजन ले लिया है कि अगले 4-5 दिन में आपके ध्यान को भटकाना है, कुछ ना कुछ ड्रामा करना है।
rahulgandhi खुलेआम नरेंद्र मोदी को ड्रामेबाज बता रहे हैं, झूठा बता रहे हैं, मुद्दे से भागने वाला बता रहे हैं।
नरेंद्र मोदी जी ने आपको कहा था कि 2 करोड़ युवाओं को रोजगार देंगे, झूठ बोला,
इसके बाद rahulgandhi का मोदी को सीधा जवाब कि आपने अडानी के अलावा 10 साल में किसी और के लिए काम किया हो तो देश को बता दीजिए।
नोटबंदी की, गलत जीएसटी लागू की और सारा का सारा काम अदानी जैसे लोगों के लिए किया है।
तो ये राजनीति है, कौन क्या बोल रहा है, किसको बोल रहा है और कहां निशाना साध रहा है पता नहीं चलता। इसी को पकड़ना मीडिया का काम है, पत्रकारों का काम है। लेकिन जब मीडिया खुद किसी के इशारे पर कठपुतली की तरह नाचने लगे तो ओवैसी और navneetrana जैसे नेता उसे मुर्गा बनाकर अपने आका के सामने खड़ा कर देते हैं और आधी रात को कहते हैं चल सुबह वाली कुकड़ू कूकर। ऐसे में जनता के लिए जरूरी है कि वो जागती रहे। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। हमारा ट्विटर हैंडल Article19_India और मेरा ट्विटर हैंडल नवीन जर्नलिस्ट। नमस्कार।